जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 26 मई 2022 गुरुवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान विष्णु जी की कृपा से आज 12 में से 5 राशियां भाग्यशाली रहेंगी। इन 5 राशि वालों में आज है मेष, मिथुन, कर्क, तुला और वृश्चिक राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की अपरा एकादशी तिथि है, गुरुवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत रेवती नक्षत्र से होगी और मीन राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के पच्चीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के सात बज के दस मिनट पर होगा। आज राहु काल दोपहर दो बज के एक मिनट से आरंभ होकर के अपराह्न काल तीन बज के चौवालीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशाशूल रहेगा दक्षिण दिशा में। तो आज के दिन आप दक्षिण दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। दक्षिण दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अति श्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के पचास मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। तो इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। किसी अज्ञात भय से आप परेशान हो सकते हैं। जीवन साथी का साथ आपको अवश्य मिलेगा। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। भागदौड़ आपकी अधिक रहेगी। कारोबार, कारोबार पर ध्यान देंगे तो अच्छी सफलता मिलेगी। कारोबार में परिश्रम अधिक होगा। धैर्यशीलता में थोड़ी सी कमी रहेगी। बातचीत में संतुलन बनाए रखें। नौकरी आदि में किसी विशेष प्रयोजन से यात्रा के योग बन सकते हैं। यात्रा से आपको फायदा होगा। आज आपको भाग्य का साथ 75% प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी को पीली मिठाई का भोग अर्पित करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज संयमित रहें। क्रोध एवं आवेश के अतिरिक्त से आज आपको बचना चाहिए। जीवन साथी के स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें। माता पिता का सानिध्य सहयोग आपको मिलेगा। रहन सहन अव्यवस्थित थोड़ा होगा। आय में वृद्धि होगी, परंतु परिश्रम की अधिकता रहेगी। पारिवारिक जीवन थोड़ा सा कष्टमय रहेगा। भाई बहनों का साथ आपको मिलेगा। मन थोड़ा अशांत रहेगा। धैर्य धारण करें। अपनी भावनाओं को वश में रखें। कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान राधा कृष्ण जी को मिश्री का भोग अर्पित करके तुलसी दल चढ़ावें। ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि कला या संगीत के प्रति रुझान आपका बढ़ सकता है। कार्य क्षेत्र में परिवर्तन की संभावना ज्यादा रहेगी। अधिकारियों का सहयोग आज आपको मिलेगा। व्यर्थ के क्रोध से आज आपको बचना चाहिए। स्वभाव में चिड़चिड़ापन रहेगा। बातचीत में संयमित रहें। जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा। माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। पारिवारिक जीवन थोड़ा सा कष्टमय रहेगा। आप धैर्य धारण करेंगे, विश्वास के साथ काम करेंगे, अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास शुद्ध घी का दिया जला करके चने की दाल अर्पित करें। ओम बृहस्पतये नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। नौकरी में भी तरक्की के मार्ग प्रशस्त होंगे। वाहन सुख में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र का दायरा बढ़ेगा। परिश्रम अधिक रहेगा। यात्रा के योग बन सकते हैं। मन थोड़ा सा परेशान अब और व्यथित हो सकता है। माता का स्वास्थ्य का ध्यान विशेष रखें। अपनी भावनाओं को काबू में रखें। पिता का सानिध्य व आशीर्वाद आपको मिलेगा। भौतिक सुखों में काफी वृद्धि होगी। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है।
शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में पीली मिठाई अर्पित करें, पीले वस्त्र अर्पित करें। ओम श्री लक्ष्मी नारायणाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आशा निराशा के भाव ज्यादा रहेंगे। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। रहन सहन कष्टमय हो सकता है। परिवार का साथ आपको मिलेगा। कारोबार ठीक ठाक से चलेगा। वाणी के प्रभाव में वृद्धि होगी। खर्चों की अधिकता रहेगी। रहन सहन थोड़ा सा कष्टमय रहेगा। वाणी में कठोरता का प्रभाव ज्यादा रहेगा। मन में शांति एवं प्रसन्नता के भाव भी रहेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान राधा कृष्ण जी को पंचमेवा और मिठाई का भोग अर्पित करके तुलसी दल चढ़ावें। ओम राधा कृष्णाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मन थोड़ा सा अशांत आज रहेगा। शैक्षणिक कार्यों के लिए यात्रा के योग बन सकते हैं। भागदौड़ अधिक रहेगी। मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा। खर्च में थोड़ी वृद्धि होगी। आत्मविश्वास से आज कार्य में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। नौकरी में इच्छा विरुद्ध कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। कार्य क्षेत्र में अनुकूल स्थिति आपके लिए रहेगी। कोई सुखद समाचार आपको मिल सकता है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास पीली मिठाई का भोग अर्पित करें। शुद्ध घी का दिया जलावें। यथाशक्ति परिक्रमा करें। ओम बृहस्पतये नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कला या संगीत के प्रति रुझान आपका बढ़ सकता है। कुटुंब परिवार में धार्मिक कार्य होने के योग हैं। आय में कमी एवं खर्च की अधिकता ज्यादा रहेगी। खर्च पर नियंत्रण रखें। मित्रों का सहयोग आपको अवश्य मिलेगा। रहन सहन थोड़ा सा कष्टमय रहेगा। जीवन साथी का साथ भी आपको मिलेगा। मानसिक शांति बनी रहेगी। नौकरी में व्यापार में आपको थोड़ा खर्च ज्यादा हो सकता है। खर्च पर नियंत्रण रखेंगे तो बचत आप कर पाएंगे। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में केसरिया ध्वजा का दान करें और केसरिया वस्त्र अर्पित करें और पीली मिठाई का भोग लगावें। ओम नमो नारायणाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आत्मविश्वास से भरे रहेंगे। मन थोड़ा सा अशांत रह सकता है। वाहन के रखरखाव एवं वस्त्रों पर खर्च ज्यादा हो सकते हैं। स्वास्थ्य का ध्यान अवश्य रखें। स्वभाव में चिड़चिड़ापन हो सकता है। भौतिक सुखों में वैसे वृद्धि होगी। परिवार में धार्मिक कार्य होने के योग हैं। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा के योग बन सकते हैं। आज आपको कार्य में अच्छी सफलता मिलेगी। तो आपको भाग्य का साथ आज पचपन प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का आटे का दिया जलावें, पंचमेवा का भोग अर्पित करके तुलसी दल चढ़ावें, ओम श्री विष्णवे नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। संगीत आदि में रुचि आपकी बढ़ सकती है। परिवार की जिम्मेदारियां बढ़ सकती है। मान सम्मान की प्राप्ति आपको होगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। खर्च आज आपके बढ़ेंगे। आत्मविश्वास से भरे हुए रहेंगे, परंतु कार्य क्षेत्र में थोड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। लंबे समय से रुके हुए काम आपके बनेंगे। आय के नए स्रोत विकसित होंगे। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात तुलसी के पौधे के पास शुद्ध घी का दिया जलावें, मिश्री या पंचमेवा का भोग अर्पित करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज, आज आपको संयमित रहने की आवश्यकता रहेगी। अपनी भावनाओं को काबू में रखें। किसी मित्र से कारोबार का प्रस्ताव आपको मिल सकता है। कारोबार में भागदौड़ अधिक रहेगी। यात्रा फायदेमंद रहेगी। शासन सत्ता का सहयोग भी आपको मिल सकेगा। स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहें। पारिवारिक समस्याएं आपको थोड़ा परेशान करेगी। क्रोध के अतिरेक से आपको बचना चाहिए। आय की स्थिति में आज वैसे सुधार होगा। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है।
शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी को खीर का भोग अर्पित करें, तुलसी दल चढ़ावें, ओम नमो नारायणाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आलस्य आपको अधिक हो सकता है, इसको दूर रखें। कारोबार में छोटी मोटी कठिनाइयां आपको हो सकती है, सचेत रहने की आवश्यकता रहेगी। धार्मिक संगीत के प्रति रुझान आपका बढ़ सकता है। धन की प्राप्ति के प्रबल योग हैं। मन थोड़ा सा अशांत रहेगा, धैर्यशीलता में कमी रहेगी। नौकरी आदि में अफसरों का सहयोग आपको मिलेगा। तरक्की के मार्ग प्रशस्त होंगे। पारिवारिक जीवन वैसे आपका सुखमय रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी को पीली मिठाई का भोग अर्पित करें, तुलसी दल चढ़ावें, ओम श्री विष्णवे नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज मन आपका प्रसन्न रहेगा, फिर भी संयमित आपको रहना चाहिए। नौकरी आदि में तरक्की के योग बनेंगे। स्थान परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं। खर्चों की अधिकता रहेगी, भागदौड़ अधिक रहेगी। वाहन सुख में वृद्धि होगी। घर परिवार में धार्मिक कार्य होने के योग हैं। परिवार का साथ आपको मिलेगा। वस्त्र आदि खरीदने के योग ज्यादा रहेंगे। आज खर्च आपके बढ़ सकते हैं, खर्चों पर नियंत्रण रखें। धैर्यशीलता में थोड़ी सी कमी रहेगी। मन को एकाग्र रखेंगे तो कार्य में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात तुलसी के पौधे के पास शुद्ध घी का आटे का दिया जलावें, मिश्री का भोग अर्पित करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।